Hello friends, welcome to all in my YouTube channel civil exam Guru. Civil exam Guru YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में मैं एक नया वीडियो लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहा हूं, जिसमें मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं building material subject. Building material subject जो है दोस्तों बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बेसिक सब्जेक्ट है और सभी exam में ऑलमोस्ट जितने भी एंट्रेंस exam होते हैं सभी exam में इसका वेटेज जो है खूब होता है। तो <clears throat> गुजरात गवर्नमेंट की बात करें तो GPSC exam जो है वो आने वाली है 14 मार्च को, तो उसके लिए भी ये बेनिफिट होगा। GSSSB की एडिशनल असिस्टेंट इंजीनियर की exam जो है वो भी आने वाली है, वो सिक्स सेवन्थ फेब को है, तो उसके लिए भी ये <clears throat> वीडियो जो है इम्पोर्टेंट होगा। साथ साथ SSC JE के सब प्रीवियस ईयर पेपर्स क्वेश्चंस हैं, तो SSC JE के exam के लिए भी इम्पोर्टेंट होगा। तो आइए देखते हैं सिलेबस। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे building stone and the rock, उसके बाद bricks and the brick masonry, उसके बाद सीमेंट, लाइम और मोर्टार, उसके बाद कंक्रीट, उसके बाद एग्रीगेट, फिर timber, <clears throat> wood based product, paint and varnish, asbestos, stair, bituminous material and the miscellaneous product. Next बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहला जो है topic building stone and the rock. Building stone और रॉक से कौन-कौन से क्वेश्चंस आएंगे, कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को हम लोग डिटेल सॉल्यूशन के साथ देखने वाले हैं। तो डिटेल सॉल्यूशन के साथ यदि आपको चाहिए तो बने रहिएगा लास्ट तक, लास्ट तक वीडियो देखिएगा। यदि कुछ, अ, क-, अ, कुछ सजेशन देना है तो आप कमेंट कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिए, और यदि आप वीडियो, अ, मेरे चैनल में पहली बार आए हुए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ और देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन हमें क्या बोलता है। <clears throat> An explosive which contains 65% sulphate, twenty-five, 20% sulfur and 50% charcoal. एक ऐसा एक्सप्लोजिव जिसके अंदर 65% जो है वो सल्फरेट होता है, 20% सल्फर होता है और 15% चारकोल है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, जिसको बोलते हैं ब्लास्टिंग पाउडर। देख लीजिए दोस्तों, blasting powder contain 65% sulphur, twenty percent, 65% saltpetre, twenty percent sulphur and 15% charcoal. इसके बाद dynamite, dynamite content 75% nitroglycerine absorb in 25% of the sandy earth forming a thick paste. तो डायनामाइट के अंदर जो है 75% नाइट्रोग्लिसरीन का पाउडर फॉर्म होता है और जो है उसको 25% उसके अंदर एब्जॉर्ब होता है सैंडी अर्थ के अंदर।
कॉर्डाइट क्या होता है? तो cordite is a powerful smokeless explosive in which nitroglycerine is use. Cordite भी एक प्रकार का पावरफुल स्मोकलेस एक्सप्लोजिव होता है जो night is use in which glycerine is use, जिसके अंदर जो है ग्लिसरीन का इस्तेमाल किया जाता है। नाइट्रोसेल्यूलोज और the gun cotton is made by saturating the cotton with the nitric acid. Cotton को नाइट्रिक एसिड के साथ सैचुरेटेड करके हम लोग नाइट्रोसेल्यूलोज या गन पाउडर यूज़ करते हैं, बनाते हैं। नोट के हिसाब से लिखा गया है कुछ, वो भी पढ़ लेते हैं कि metamorphic rock are highly compact and the solid, they carry a no fissure और the crack and are the difficult to quarry with the hard tool. Okay, ये सेकंड क्वेश्चन की बात कर रहे हैं ये, तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Out of following which may be term as a unstratified rock. तो अनस्ट्रेटिफाइड रॉक जो है, जो दोस्तों लेयर के फॉर्म में नहीं होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं अनस्ट्रेटिफाइड रॉक। जो लेयर में होता है उसको स्ट्रेटिफाइड बोलते हैं। एग्जाम्पल लेयर में जो है उसका लाइम होता है। आंसर इज मार्बल. मार्बल जो है वो अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है। फिजिकल क्लासिफिकेशन रॉक की बात करें तो सबसे पहले stratified rock, these are the layered rock. ऐसे रॉक जो है लेयर के अंदर होते हैं and possess a plane of cleavage और formation along with they can be split. तो मतलब वो आसानी से जो है वो स्प्लिट हो सकते हैं। Sedimentary rock are usually possess this property. तो सेडिमेंट्री रॉक जो है वो स्ट्रेटिफाइड रॉक्स के अंदर आता है। एग्जाम्पल जो है sandstone and limestone and slate are the sedimentary rock. Unstratified rock जो है क्या होते हैं, they do not possess the plane of the stratification, मतलब वो एक लेयर के फॉर्म में नहीं होता है। They possess crystalline and the compact grain, और उसके अंदर वो क्रिस्टलाइन के फॉर्म में होते हैं। Igneous rock are the unstratified rock. Igneous rock जो है वो अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है। Example granite, marble and trap. Granite, marble और ट्रैप जो है वो आ, उसको आप लोग अनस्ट्रेटिफाइड रॉक जो है बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं फोलिएटेड रॉक क्या होता है। तो they have the tendency to split along a definite direction. ऐसे रॉक जो एक ही डायरेक्शन में टूटने की क्षमता रखते हैं उसको हम लोग बोलते हैं foliated rock. These direction are not parallel to each other in case of the stratified rock. Stratified rock के अंदर जो है ये एक ही डायरेक्शन मतलब पैरेलल हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। Metamorphic rock soil are generally foliated rock. Metamorphic rock जो होते हैं वो फोलिएटेड रॉक के एग्जाम्पल में आते हैं। Geological classification of the rock can be done as, अब हमारे पास जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है तो एक है आपका इग्नियस रॉक।
इग्नियस रॉक जो है, rocks that are form by cooling of magma और द लावा। तो हमें पता है कि अर्थ के अंदर जो है, अर्थ के सेंटर में कोर होता है और कोर के अंदर जो है बहुत हॉट लिक्विड भरा होता है, उसको हम लोग बोलते हैं मैग्मा। और वो मैग्मा जो है अर्थ के सरफेस पे आकर धीरे धीरे कूल होता है तो वो लावा के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो solidification of the hot magma that is, uh, converted into the igneous rock. These are the strong and the durable. ये बहुत ही मजबूत और अधिक समय तक टिके हुए होता है। इसके बाद आता है they are the crystalline and the compact grain. ये क्रिस्टलाइन के फॉर्म में होता है और वो ग्रेन के फॉर्म में होता है। ग्रेनाइट, बेसाल्ट और डोलेराइट जो है वो इग्नियस रॉक के एग्जाम्पल हैं। इसके बाद दूसरा है sedimentary rock. These are the rock by the consideration of product of weathering obtain from the pre existing rock. अब मान लीजिए जो इग्नियस रॉक है वो धीरे धीरे टूट के एक लेयर के फॉर्म में जमा होते जाता है, जमा होते जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं सेडिमेंट्री रॉक। सेडिमेंट्री रॉक जो है, these rock are uniform and the fine grounded. ये बहुत ही मतलब एक लेयर के फॉर्म में एकदम यूनिफॉर्म शेप इसको दिखाई देता है। They are bedded और द स्ट्रेटिफाइड स्ट्रक्चर, वो एक स्ट्रेटिफाइड लेयर के फॉर्म में स्ट्रक्चर बनाते हैं। Example sandstone, limestone, gypsum, lignite, these are the sedimentary rock. इसके बाद तीसरे प्रकार का रॉक है वो metamorphic rock. These are the form by the change in the character of pre existing rock. अब मान लीजिए पहले से कोई रॉक है, जैसे कि इग्नियस रॉक है, उसके उसमें उसके कैरेक्टर में या फिर टेम्परेचर की वजह से या कोई भी इफेक्ट के कारण से कुछ चेंजेस आ जाते हैं by subjected to the great heat और द प्रेशर, प्रेशर की वजह से या हीट की वजह से, तो उसको हम लोग बोलते हैं metamorphic rock. Example gneiss, schist, laterite, marble and the slate, these are the metamorphic rock. Chemical classification of the rock can be done as siliceous rock, argillaceous rock और calcareous rock. Chemical classification three parts में होता है, सिलिसियस रॉक, आर्गिलेसियस रॉक और कैलकेरियस रॉक। अब इसका कैलकेरियस रॉक जो है, calcareous calcium carbonate C A C O three is a main constituent. Calcareous में जो है calcium carbonate C A C O three जो है वो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं, और उसमें लाइमस्टोन और मार्बल जो है वो कैलकेरियस रॉक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें एक ही दिया हुआ है इसका एक्सप्लेनेशन, कोई बात नहीं, देखते हैं next question number four. Where is question number three? This is question number three. Okay, question number three जो है, chemically marble is known as, chemically marble is known as metamorphic rock, argillaceous rock, calcareous rock या सिलिसियस रॉक। केमिकली मार्बल जो है वो क्या वो मेटामॉर्फिक रॉक होता है, एर्गिलेसियस रॉक है या कैलकेरियस रॉक है या सिलिसियस रॉक है? तो क्या होगा? तो answer is option C, chemically marble जो है वो कैलकेरियस रॉक है। केमिकली मार्बल जो है वो एक प्रकार का क्या है, कैलकेरियस रॉक। इसका डिटेल देखते हैं। Chemical classification of the rock can be done as, तो मैंने अभी बताया था थ्री, थ्री क्लासिफिकेशन होते हैं, एक होते हैं सिलिसियस रॉक, दूसरा होता है आर्गिलेसियस रॉक और तीसरा होता है आपका कैलकेरियस रॉक। सिलिसियस रॉक क्या है? In this rock silica is predominates, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इसके अंदर मटेरियल होता है उसको वो होता है silica. These are the hard and the durable, ये बहुत मजबूत और अधिक समय तक टिकाऊ होता है, इसको बोलते हैं सिलिसियस रॉक। तो सिलिसियस रॉक में सबसे ज़्यादा जो है वो सिलिका होता है। Example granite, sandstone and the quartzite. Granite, sandstone and quartzites are the siliceous rock. Argillaceous rock की बात करते हैं तो इन दिस रॉक, इस रॉक के अंदर एल्यूमिना और क्ले आर द प्रीडोमिनेट्स, मतलब कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट कौन से होते हैं, alumina and clay. These are the brittle and the can not be withstand shock, मतलब कि ये इतना ब्रिटल होता है कि इसको छूते ही या इसके ऊपर थोड़ा सा भी प्रेशर लगाओगे तो वो क्रश हो जाते हैं। These are the slate और the laterites are the example of argillaceous rock. तो सिली, सिलिसियस रॉक में सिलिका होता है, आर्गिलेसियस रॉक में एल्यूमिना या क्ले होता है, और कैलकेरियस रॉक जो है उसके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो मेन कॉन्स्टिट्यूंट होता है। Example is limestone and the marble are the example of calcareous rock. Okay, limestone and marble both are the example of calcareous rock. चलिए question number four, plaster of Paris is obtain by calcining, calcining. Plaster of Paris जो है वो कैसे बनता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस जिप्सम के कैल्सिनेशन से, जिप्सम के कैल्सिनेशन से प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी बनता है। डिटेल नोटिफिकेशन, डिटेल एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो plaster of Paris is obtain by calcination of the gypsum, gypsum के कैल्सिनेशन से प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। It is a quick setting gypsum plaster consisting of a fine white powder which hard when the moistures and allow to dry. जैसे ही क्विक सेटिंग मतलब कि जिप्सम पाउडर के अंदर या कैल्शियम कार्बोनेट्स के अंदर जब जिप्सम पाउडर ऐड करते हैं, इसका कैल्सिनेशन करते हैं, तो उसके अंदर फाइन पाउडर जैसा कन्वर्ट होता है। जिप्सम इज क्रिस्टलाइन मिनरल्स और हाइड्रेटेड कैल्शियम सिलिकेट। जिप्सम जो है वो क्रिस्टलाइन मिनरल्स होता है और इसके अंदर थोड़े वाटर के फॉर्म में हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट होता है, C S O four plus two H two O. जब भी हम जिप्सम को हीट करते हैं 120 से 180 डिग्री सेल्सियस पर, it get dehydrated from the plaster of Paris to C A S O four H two O. तो जैसे ही जिप्सम को एक 120 से 180 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है, इट गेट बी डिहाइड्रेटेड, मतलब उसका डिहाइड्रेशन होता है, उसके अंदर से वाटर जो है रिमूव होने लगता है। It is use to precast hold part of the ornamental plaster work placed on the ceiling. तो आपने देखा होगा सीलिंग पर हम लोग ज़्यादातर करके पीओपी करवाते हैं, जिसको बोलते हैं plaster of Paris. Note. Next question, अच्छा इसके बारे में हम थोड़ा पढ़ लेते हैं। नोट में क्या लिखा है कि bauxite is a chief commercial ore of aluminium. Aluminium का सबसे बेसिक ओर जो होता है, जो खनिज तत्व होता है, वो है आपका bauxite and use for the extraction of the aluminium metal. Means aluminium metal के एक्सट्रैक्शन के लिए हम लोग बॉक्साइट यूज़ करते हैं। Kankar is a term use in India for the masses of layer of the calcium carbonate found in the old arrival और स्टिफ क्ले। मीन्स कंकर जो है वो इंडिया के अंदर, अ, प्रोनाउंस मतलब एक टर्म है जो बत-, बोला जाता है कैल्शियम कार्बोनेट का एक फॉर्म होता है। इसके बाद है limestone is a sedimentary rock. Limestone एक प्रकार का सेडिमेंट्री रॉक है। Its major material are the mineral calcite and aragonite is a crystalline form of crystal form of the calcium carbonate CaCO3. Now the next question is question number 4. A stone is rejected if it absorb water more than. यदि जो स्टोन है, गुड क्वालिटी ऑफ स्टोन की बात करें तो स्टोन को हम लोग कब रिजेक्ट करेंगे, जब इसके अंदर वाटर कितने से ज़्यादा होना चाहिए। तो यदि 10% से ज़्यादा पानी स्टोन के अंदर एब्जॉर्ब होता है तो उस स्टोन को हम लोग क्या करेंगे, रिजेक्ट कर देंगे। देखते हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन में। A good stone should have having less porosity and so it should have the water absorption between 5 to 10% and should be rejected if the water absorption is more than five ten percent. यदि 10% से ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब कर रहा है, 10% से ज़्यादा पानी एब्जॉर्प्शन हो रहा है, तो हम जो है उस स्टोन को क्या करेंगे, रिजेक्ट कर देंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number six, which of the following is a rock. इसमें से कौन सा जो है वो रॉक है? <clears throat> Quartz is a mineral, mica mineral, gypsum भी मिनरल है, तो इसमें से कोई भी जो है वो रॉक नहीं है, तो ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। Mineral is naturally occurring inorganic solid with a definite chemical composition and the crystalline structure form by the geological process. तो quartz, mica, gypsum, calcite, diamond, topaz, these are all the minerals. A rock is an aggregate of one और मोर मिनरल्स। तो एक से ज़्यादा मिनरल्स बनकर क्या बनाते हैं, मिलकर क्या बनाते हैं, रॉक बनाते हैं। एक से ज़्यादा मिनरल्स मिलकर रॉक बनाते हैं। For example granite is composed of a three minerals, quartz, feldspar and mica. Granites जो है वो क्वार्ट्स, फेल्सपार और माइका का कॉम्बिनेशन होता है। Next question number seven, a rock having the alumina और the clay as their main constituent are called as a, a उसको बोलते हैं एर्गिलेसियस रॉक। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, एक ऐसा रॉक जिसके अंदर एल्यूमिना और क्ले जो है ज़्यादा <clears throat> कंस्टिट्यूएंट पार्ट में होता है, प्रीडोमिनेंट पार्ट में होता है, मेजर पार्ट में होता है, उसको हम लोग बोलते हैं एर्गिलेसियस। सिलिसियस में होता है सिलिका, सिलिसियस में होता है सिलिका और एर्गिलेसियस के अंदर होता है एल्यूमिना और क्ले। सेडिमेंट्री रॉक जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट, लाइमस्टोन को सेडिमेंट्री रॉक बोलते हैं। Argillaceous rock, in this rock alumina और clay are the predominants, these are the brittle and can not withstand the shock. Example slate and the laterite are the argillaceous rock. Next question, stone, sandstone is a, sandstone जो है वो किस प्रकार का रॉक है? सैंडस्टोन जो है एक प्रकार का सेडिमेंट्री रॉक है। सैंडस्टोन जो है वो सेडिमेंट्री रॉक है। यहाँ पे रॉक और उसका क्लासिफिकेशन दिया है। तो ग्रेनाइट जो है वो इग्नियस रॉक है। रॉक आफ्टर मेटामॉर्फिज्म, मेटामॉर्फिज्म के बाद उसको बोलता है ग्रेनाइट जो है <clears throat> जेनेसिस बनाता है। ग्रेनाइट्स का जो मेटामॉर्फिक फॉर्मेशन है वो जेनेसिस है। बेसाल्ट जो है वो एक इग्नियस रॉक है, बेसाल्ट से बनता है लेटेराइट। लाइमस्टोन जो है वो सेडिमेंट्री रॉक है और लाइमस्टोन से बनता है मार्बल। मड स्टोन जो है सेडिमेंट्री रॉक है, मड स्टोन से बनता है स्लेट। सैंडस्टोन जो है वो सेडिमेंट्री रॉक है, सैंडस्टोन से बनता है क्वार्ट्जाइट। तो ग्रेनाइट से बनता है जेनेसिस, बेसाल्ट से बनता है लेटेराइट, लैंड लाइमस्टोन से बनता है मार्बल, मड स्टोन से बनता है स्लेट और सैंडस्टोन से बनता है quartzite. Next question, question number nine. Next question, question number nine, a crushing strength of the good building stone should be more than. Crushing strength of Good building stone, एक अच्छी स्टोन की क्रशिंग स्ट्रेंथ कितनी होती है? एक गुड building stone की crushing strength should be greater than, should be more than one thousand K G per centimetre square. One thousand K G per centimetre square से ज़्यादा होगा। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं crushing strength of the good building stone should be more than one thousand K G per centimetre square और हंड्रेड मेगा पास्कल। याद रखिएगा हंड्रेड मेगा पास्कल या फिर one thousand K G per centimetre square से ज़्यादा होना चाहिए। Crushing test is perform to determine the crushing strength. The stone sample are cut into the size of forty by forty by forty M M. Means याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि स्टोन के ऊपर जो क्रशिंग स्ट्रेंथ होता है वो स्टोन को चालीस बाई चालीस बाई चालीस एम एम के साइज पर कट किया जाता है और उसका क्रशिंग स्ट्रेंथ हम लोग निकालते हैं। A number of the sample should not be less than three. Means आपको यदि क्रशिंग स्ट्रेंथ निकालना है स्टोन का तो कम से कम आपको थ्री नंबर ऑफ सैंपल लेने पड़ेंगे। The sample are tested in the saturated condition, hence are place in the water about seventy two hour prior to the test. मतलब कि मान लीजिए आज आपको टेस्ट करना है तो आपको थ्री डेज पहले से उसको पानी के अंदर डाल देना है क्योरिंग करने के लिए। Load bearing surface of the sample is cover with the plywood of about five M M thickness. मतलब जिसके ऊपर, जिस सरफेस के ऊपर लोड लग रहा है और यहाँ पे ऐसा स्टोन है और इसके ऊपर लोड लगा रहे हो तो पाँच एम एम थिकनेस वाली एक वुडन प्लेट जो है, प्लाईवुड की प्लेट ऊपर रखनी रहती है। Load is applied axially at the rate of fourteen mega pascal per minute. Load जो लगाना है वो फोर्टीन मेगा पास्कल पर मिनट जो है वो लगाना है। Crushing strength of the stone is load is load at which sample crushes divided by the area of the bearing surface of the specimen. तो क्रशिंग स्ट्रेंथ कैसे मिलेगा? तो जिस लोड पर स्टोन जो है वो क्रश हुआ है वो लोड डिवाइडेड बाय एरिया हम कर देंगे तो हमें मिल जाएगा crushing strength of the stone. Average of at least three sample is reported as a crushing strength of the stone. तो दो चीज़ इंपॉर्टेंट थी, हम लोग लोड कितना लगाना है, हमको लोड जो है फोर्टीन मेगा पास्कल पर मिनट लगाना है और स्टोन का जो सैंपल है उसकी साइज जो है forty by forty by forty M M होती है। Next question number ten. Okay, question number ten, hardness of the rock can be tested in the situ using. Hardness of rock, rock की हार्डनेस टेस्ट करने के लिए स्मिथ टेस्ट करते हैं। Answer is a Smith test कर, answer is sorry Schmidt hammer test करते हैं, स्किमिड हैमर टेस्ट करते हैं हार्डनेस के लिए।
Schmidt hammer rebound test was developed to determine the compressive strength of the concrete and has been used to determine the hardness and the compressive strength of the rock material. तो दोस्तों स्मिथ हैमर टेस्ट जो है वो डिटरमाइन किया गया था कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ किसके लिए, कंक्रीट की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के लिए। और इसके साथ साथ ये और भी डिटरमाइन क्या करता है, compressive strength and hardness of rock material. This instrument is portable, ये बहुत पोर्ट, मतलब पोर्टेबल होता है, एक जगह से दूसरी जगह आसानी से इसको ले जा सकते हैं। Easy to use and can be applied in both the laboratory and the field. Laboratory में भी इसका यूज़ किया जा सकता है और फील्ड में भी यूज़ कर सकते हैं। Schmidt hammer test. Note, Smith test क्या होता है? Smith test is use for finding out the presence of soluble matter in the stone by <clears throat> keeping the stone in the glass और the test tube full of the clean water. तो स्मिथ टेस्ट से उस स्टोन के अंदर उसके साथ साथ और कौन सा मटेरियल सोल्यूबल है उसके साथ साथ वो जानने के लिए हम लोग स्मिथ टेस्ट करते हैं। Acid test, acid test is use to investigate how much atmospheric action can be resisted by the stone. Acid test जो है, आ, उसके ऊपर एटमॉस्फेरिक एक्शन मतलब एटमॉस्फेयर का क्या इफेक्ट पड़ रहा है उसको जानने के लिए हम लोग एसिड टेस्ट करते हैं। In this test stone is chipped from 100 gram, मतलब 100 ग्राम के, अ, चिप में मतलब पीस में कट किया जाता है। Are are put in the solution of 5% of H C L, 5% hydrochloric और sulphuric acid, and after 3 days they are taken out and the tested for the shape edge, sharp edge. मतलब कि 100 ग्राम का उसका चीप लेंगे और उसको हम लोग 5% एच सी एल सोल्यूशन और H two S O four solution के अंदर ऐड करेंगे 3 दिन के लिए। उसके बाद उसमें से निकालेंगे तो उसका शार्प एज मतलब जो एज जो है वो देखा जाएगा। इसके बाद आता है crystalline test is use to determine the durability और weathering quality of the stone. Means crystalline जो है स्टोन की ड्यूरेबिलिटी और वेदरिंग मतलब स्टोन कैसे टूट रहा है वो जानने के लिए हम लोग क्रिस्टलाइन टेस्ट करते हैं। A sample of the stone is place in a solution of <clears throat> sodium sulphate at the room temperature for 2 hour and taken out and the weight difference in the percentage is calculated. मतलब कि एक सैंपल हमने लिया और उसको सोडियम, अ, सल्फेट के अंदर सॉल्यूशन के अंदर ड-, डाल दिया। पहले हमने उसका वेट ले लेंगे, उसके बाद वापस से वेट करेंगे तो हम लोग उसका क्रिस्टलाइन टेस्ट कर सकेंगे। Question number 11, crushing strength of good building stone should be more than crushing strength. Crushing अभी हमने पढ़ा था, crushing strength of good building stone 100 mega pascal से ज़्यादा होना चाहिए। 100 मेगा पास्कल या फिर one thousand, one thousand K G per centimetre square.
हंड्रेड मेगा पास्कल या one thousand K G per centimetre square. Next question number twelve, the most suitable stone for the building pier is. Building pier तो granite, limestone, marble and sandstone. देखिए ग्रेनाइट सबसे स्ट्रांग होता है, इसीलिए हम लोग पियर के अंदर, फाउंडेशन के अंदर हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। Granite is a one type of igneous rock. Granite जो है वो एक प्रकार का इग्नियस रॉक है। It is hard and the durable, ये मजबूत होता है और ड्यूरेबल होता है। Hence it is suitable for the building pier, इसीलिए हम लोग इसको बिल्डिंग पियर के अंदर यूज़ कर सकते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि building pier is a vertical load bearing member which transfer the load from beam to the foundation. Building pier क्या होता है, तो एक प्रकार का कॉलम बोल दीजिए या फिर एक प्रकार का ऐसा मेंबर जो ऊपर के लोड को, बीम के लोड को फाउंडेशन के अंदर ट्रांसफ़र करता है। Mainly it is made of the RCC and some case it is made of the stone. कभी कभी ये आरसीसी का या फिर स्टोन का भी बन सकता है। चलिए question number fourteen, question number fourteen, okay. Blast basalt stone is by nature. Basalt stone जो है वो किस प्रकार का होता है by nature? Is a volcanic rock. Basalt जो एक प्रकार का इग्नियस रॉक है और वो वोल्केनिक कैटेगरी में आता है। चलो इग्नियस के अभी हमारे पास दो प्रकार हैं, इसको थोड़ा देखते हैं कि इग्नियस रॉक जो है उसका कितने टाइप्स है। तो इग्नियस के दो प्रकार, एक होता है प्लूटोनिक जिसको इंट्रूसिव बोलते हैं और दूसरा होता है वोल्केनिक जिसको एक्सट्रूसिव बोलते हैं। प्लूटोनिक क्या होता है? They are form beneath the earth surface after cooling and the crystallization of the magma. मतलब कि वो अर्थ सरफेस के अंदर ही इसका सॉलिडिफिकेशन हो गया है। अब वोल्केनिक इरप्शन हम लोग बोलेंगे, ज्वालामुखी आप जानते ही होंगे, तो अर्थ सरफेस से ऊपर आके उसका वोल्केनिक इरप्शन होता है। These are form at the earth surface after cooling and the crystallization of the magma. Example देख लीजिए कि प्लूटोनिक का एग्जाम्पल क्या है, तो प्लूटोनिक का एग्जाम्पल जो है वो आपका ग्रेनाइट, गैब्रो एंड डायोराइट, और वोल्केनिक का बेसाल्ट और andesite. Question number fourteen, granite is a rock that is by nature. Granite जो है वो किस प्रकार का रॉक है? प्लूटोनिक रॉक है। ग्रेनाइट जो एक प्रकार का प्लूटोनिक रॉक है जो अर्थ सरफेस के बीनीथ में, मतलब अर्थ सरफेस के अंदर ही इसका सॉलिडिफिकेशन हो जाता है। Granite is a plutonic rock. Question number fifteen, under the heat and the pressure granite is transfer into. अभी हमने पढ़ा था ग्रेनाइट जो है किसके अंदर ट्रांसफर हो जाए, ग्रेनाइट जो है जीनेसिस में ट्रांसफर हो जाता है। जी से ग्रेनाइट, जी से जेनेसिस, जिनिस।
अभी इसको याद कर लीजिए, वापस से क्वेश्चन आया हुआ है। ग्रेनाइट जो है is converted into gneiss, basalt is converted into laterite, limestone is converted into marble, mudstone is converted into slate and the sandstone is converted into the quartzite. Granite is gneiss, basalt is laterite, limestone जो है वो मार्बल में है, मड स्टोन जो है वो स्लेट में कन्वर्ट होगा, सैंडस्टोन जो है वो क्वार्ट्जाइट में कन्वर्ट होगा। Next question, question number 16, quartzite and the marble are by nature. Quartzite and the marble जो हैं वो किस प्रकार के रॉक हैं? तो क्वार्ट्जाइट जो है वो बनता है, अभी मैंने पढ़ाया, क्वार्ट्जाइट जो बनता है वो सैंडस्टोन से बनता है और मार्बल जो है वो लाइमस्टोन से बनता है। तो दोनों जो है वो मेटामॉर्फिक रॉक है, तो ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। Quartzite and the marble both are the metamorphic rock. Metamorphic rock are form by the change in the character of pre existing rock when subjected to the heat and the pressure. जब हमारे पास कोई प्री एग्जिस्टिंग रॉक है और उसके ऊपर जब हम, अ, प्रेशर से हीट, हीट या प्रेशर लगा रहे हैं तो उसके प्रॉपर्टी के अंदर कुछ चेंजेस आ जाती हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं metamorphic rock. Question number 17, the natural bedding plane of the stone and its direction of the pressure in the stone masonry is. Natural bedding plane of the stone, stone की natural bedding plane and its direction of the pressure in the stone masonry. Stone masonry में कैसा होता है? नॉर्मल होता है, पैरेलल होता है, 30 डिग्री होती है या फिर नाइन्टी फोर्टी फाइव डिग्री होती है। तो नेचुरल बेडिंग प्लेन और डायरेक्शन ऑफ द लोडिंग जो है वो नॉर्मल होता है। The direction of the pressure in the stone masonry is kept perpendicular to the natural bedding plane of the stone. तो हम लोग परपेंडिकुलर रखते हैं, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये स्टोन मेसोनरी है, स्टोन मेसोनरी के ऊपर जो प्रेशर लग रहा है और ये नेचुरल बेडिंग है प्लेन का, तो natural bedding, uh, plane of the stone in the masonry is perpendicular. In case of the stone wall, यदि पत्थर की दीवार है, the position of the stone block should be same in which they were originally deposited. This position gives maximum strength to the stone work in the wall. Means जो है कि स्टोन वाली जो दीवार है उसके अंदर जो स्टोन ब्लॉक की पोजीशन है उसको, अ, इस तरीके से प्लेस करना है कि उसके अंदर मैक्सिमम से मैक्सिमम हमें स्ट्रेंथ मिल सके। In case of the stone arch, stone arch के अंदर the bedding plane should be radial at the right angle to the face of the arch.
देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे एब्यूटमेंट है, ये स्टोन है, ये राइज है, नेचुरल बेडिंग प्लेन जो है ये इस प्रकार से, ये स्टोन आर्क है। तो bedding plane should be radial, कैसा होगा ये, रेडियल होगा या फिर राइट एंगल जो है वो रखा जा सकता है। Question number 18, the process of providing the smooth face and the regular face to the stone is known as. तो स्टोन को थोड़ा मरम्मत करना मतलब उसको स्मूथ फेस और रेगुलर फेस प्रोवाइड करने की जो प्रोसेस उसको हम लोग बोलते हैं ड्रेसिंग। और खदान के अंदर से जो स्टोन हम लोग खोद कर निकालते हैं उसको हम लोग बोलते हैं क्वेरिंग। तो देखिए इसका detail, quarrying, quarrying, the stone quarrying is a multi stage process by which rock is extracted from the ground and the crust to the product aggregate. Ground के अंदर से जो rocks को हम लोग बाहर निकालते हैं उसको हम लोग छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके एग्रीगेट बनाते हैं, उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं क्वेरिंग। इसके बाद आता है seasoning. Seasoning of the stone, seasoning of the stone is similar to the seasoning of the timber. The fresh quarried stone have the natural moisture. जो फ्रेश क्वेरी मतलब कि जो स्टोन हम लोग क्वेरी करके लेके आ रहे हैं उसके अंदर कुछ ना कुछ मॉइस्चर होगा और उस मॉइस्चर को, this moisture is known as quarry sap, उसको हम लोग बोलते हैं quarry sap. And the drying of the stone from the quarry sap is known as seasoning of the stone. इस क्वेरी सेप को जो सुखाते हैं, जो उसको सीजनिंग करवाते हैं, उसी को ड्राई करवाते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं seasoning. Next, dressing. The stone dressing is a working of the quarried stone in the shape and the size required for the use. जिस शेप और साइज का हमें ज़रूरत है उस, उस शेप और साइज के लिए हम लोग कन्वर्ट करते हैं। This is the necessary as a stone obtain from quarrying generally do not have exact required dimension और द फिनिश. मतलब कि जो हमने क्वेरिंग करके स्टोन लाया हुआ है वो हमारे डिज़ायर शेप का नहीं है। डिज़ायर शेप और साइज में कन्वर्ट करने की जो प्रोसेस होती है उसको हम लोग बोलते हैं ड्रेसिंग ऑफ द स्टोन. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। Question number, okay, stone pitching क्या होता है वो भी देख लेते हैं। तो stone pitching, the stone pitching is a technique that involve the interlocking large stone and the placement of the stone on a sloped surface. मतलब स्लोप सरफेस पे कैसे दो स्टोन एक दूसरे के साथ प्रॉपर बॉन्डिंग बना के रुकेंगे, उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं stone pitching. Stone pitching is use for erosion protection of the slopy area. मतलब कि जो स्लोपी एरिया है उसके अंदर जो है इरोजन ना हो उसके लिए हम लोग स्टोन पिचिंग इस्तेमाल करते हैं। Following stone is suitable for the damp proofing. कौन सा स्टोन डैम्प प्रूफिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है? तो आंसर is slate. Slate जो है वो डैम्प प्रूफिंग डीपीसी वर्क के लिए यूज़ किया जाता है। डैम्प प्रूफिंग क्या होता है? The damp proofing in the construction is a type of moisture control technique. मतलब मॉइस्चर एंटर ना हो, इसीलिए हम लोग हर लेवल पर, प्लिंथ लेवल पर ऑलमोस्ट डीपीसी प्रोवाइड करते हैं। Is apply to the building wall, floor and the roof to prevent the moisture from passing into the interior space by using damp proofing material. Damp proofing material is first one is flexible material like butyl rubber, hot bitumens, plastic sheet, semi rigid material like the material mastic asphalt, rigid material like the impervious brick, stone, slate, cement mortar, cement concrete painted with the bitumens. इस तरीके से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ग्रेनाइट, ग्रेनाइट जो है वो एक प्रकार का इग्नियस रॉक है जो सिलिसियस के फॉर्म में होता है। Use for ornamental work, column, sea wall, bridge pier, building blocks, railway ballast, in the making of artificial stone. Artificial stone में यूज़ होता है, रेलवे बेलास्ट में यूज़ होता है, याद रखिएगा। बिल्डिंग ब्रिज के अंदर जो पियर होते हैं, ब्रिज अब जो लास्ट वाला जो सपोर्ट होता है उसको एब्यूटमेंट बोलते हैं, सेंटर वाले सपोर्ट को हम लोग पियर बोलते हैं, तो उसके लिए हम लोग ग्रेनाइट का यूज़ करते हैं। बेसाल्ट और the trap is a one type of igneous rock that is also siliceous rock, is a paving sheet में यूज़ होता है, रोड मटेरियल में यूज़ होता है, aggregate in the concrete, concrete के अंदर जो एग्रीगेट का इस्तेमाल करते हैं वो भी बेसाल्ट है होता है एक प्रकार का। Slate, slate is a metamorphic rock from और the mud stone, form from mud stone, okay, mud stone से बनता है slate. Making electrical switch board, electrical switch board as a DPC use in the cisterns और द यूरिनल पार्टीशन. जो आपने टॉयलेट पे टॉयलेट सीट्स वगैरह आप देखते हैं वो भी जो है वो किससे बनता है, स्लेट से बनता है। Gneiss is one type of metamorphic rock, is a street paving, paving मतलब कि जो ब्लॉक्स बनाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। Sandstone, sandstone is a sedimentary rock, is a siliceous variety, coarse grain for the ruffle work, for the slab, tiles and the fine grain for the ashlar work और मोल्डिंग वर्क में यूज़ किया जाता है। Marble is one type of metamorphic rock from the limestone और डोलेमाइट। लाइमस्टोन से बनता है मार्बल या डोलेमाइट से बनता है। कार्विंग और decoration purpose, work, steps, wall, table slab वगैरह में यूज़ होता है। Laterite is one type of sedimentary rock as a building stone और रोड मटेरियल में यूज़ होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 20। Sub classification of the sedimentary rock. Sedimentary rock का दूसरा क्लासिफिकेशन क्या है? तो स्ट्रेटिफाइड और unstratified. Answer is, answer is B. Sub classification of sedimentary rocks are, answer is B, sorry, mechanical, chemical and organic. Mechanical is a, mechanical is a clastic rock made from the mechanical weathering. Chemical is a non clastic rock और the organic rock. तो तीन जो है ये इसका सब क्लासिफिकेशन है सेडिमेंट्री रॉक का। अब ये रॉक का पूरा का पूरा क्लासिफिकेशन यहाँ पे दिखाया गया है, तो उसको हम लोग एक बार देख लेते हैं। रॉक का पूरा का पूरा क्लासिफिकेशन। तो रॉक जो है बेसिकली तीन में डिवाइड किया गया है, geological classification, physical classification and the chemical classification. Geological classification में igneous rock, sedimentary rock and metamorphic rock. Igneous rocks, rocks are form by cooling और solidification of the magma and the lava. Solidification of magma and lava, magma और लावा का जो सॉलिडिफिकेशन होता है, जब वो कूल होते हैं, जब वो ठंडे होते हैं तो वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से बनता है इग्नियस रॉक। सब क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो उसमें होता है प्लूटोनिक रॉक और volcanic rock. Form sedimentary rock is form by weathering action of existing rock, मतलब इग्नियस रॉक की वेदरिंग एक्शन के कारण जो <clears throat> igneous rock के वेदरिंग एक्शन के कारण जो रॉक बनते हैं उसको बोलते हैं सेडिमेंट्री रॉक। इसका sub classification is a mechanical, chemical and organic. Metamorphic rock जो है वो इग्नियस एंड सेडिमेंट्री रॉक को ऊपर हीट और प्रेशर की वजह और टेम्परेचर की वजह से जो चेंज आते हैं उसको हम लोग बोलते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। एग्जाम्पल देख लीजिए जल्दी से। तो एग्जाम्पल देखते हैं तो प्लूटोनिक और वोल्केनिक में ग्रेनाइट, डोलेमाइट, बेसाल्ट, ट्रैप और पेगमेटाइट, ये सब जो है वो आपका इग्नियस रॉक है। Gravel, sandstone, limestone, shale, gypsum और लिग्नाइट, ये जो है आपका सेडिमेंट्री रॉक है। Marble made from the limestone, limestone से बनता है मार्बल, स्लेट जो है बनता है ग्रेनाइट से और सैंडस्टोन से बनता है क्वार्ट्स। तो ये आपका जो है वो मेटामॉर्फिक रॉक है। इसके बाद फिजिकल क्लासिफिकेशन की बात करें रॉक के, फिजिकल क्लासिफिकेशन की बात करें तो दो प्रकार का रॉक होता है, एक होता है स्ट्रेटिफाइड रॉक और दूसरा होता है अनस्ट्रेटिफाइड रॉक। तो रॉक शो लेयर्ड स्ट्रक्चर, ऐसा रॉक जिसके अंदर लेयर स्ट्रक्चर होता है उसको बोलते हैं हम लोग stratified rock. And rock not showing the layer structure, उसके अंदर लेयर स्ट्रक्चर नहीं होता उसको हम लोग बोलते हैं <clears throat> अनस्ट्रेटिफाइड रॉक। एग्जाम्पल की बात करते हैं तो सैंडस्टोन, लाइमस्टोन और स्लेट ये जो है हमारा स्ट्रेटिफाइड रॉक है। ग्रेनाइट, ट्रैप और मार्बल जो है वो अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है।
केमिकल क्लासिफिकेशन की बात करें तो there are three types of the rock which is based on the chemical classification, calcareous rock, argillaceous rock और siliceous rock. Calcareous rock, these rock having the calcium carbonate as their main compound. तो कैलकेरियस रॉक के अंदर कैल्शियम कार्बोनेट मेन कंपोनेंट्स होता है। एर्गिलेसियस रॉक के अंदर क्ले और एल्यूमिना मेन कंपोनेंट्स होते हैं। सिलिसियस रॉक के अंदर सिलिका जो है उसका मेन कंस्टिट्यूट होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट में, तो एग्जांपल देख लेते हैं। तो कैलकेरियस रॉक का एग्जांपल है मार्बल एंड लाइमस्टोन। एर्गिलेसियस का एग्जांपल है slate, clay, mudstone, laterite. और लास्ट वाला जो एग्जांपल है, लास्ट सिलिसियस रॉक जो है sandstone, sandstone, trap, quartzite and granite. These are the example of sandstone. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number twenty one. Question number twenty one is peg-, pegmatite is an example of. Pegmatite is one type of intrusive igneous rock. Pegmatite जो है एक रॉक होता है जो इंट्रूसिव इग्नियस रॉक है। तो pegmatite rock is an example of intrusive igneous rock. Intrusive igneous rock क्या होता है? तो igneous rock made from cooling of solidification of the magma. Magma का जो सॉलिडिफिकेशन होके कूलिंग होने का जो प्रोसेस है उसमें बनता है आपका intrusive igneous rock. When the magma is cooling below the earth surface, magma is cooling below the earth surface, cooling rate is slow, then the intrusive rock is form. तो जब ये हॉट मैग्मा जो है अर्थ सरफेस के नीचे, मतलब कि अर्थ सरफेस के नीचे इसका कूलिंग होता हो, तो उस प्रकार का जो रॉक बनता है उसको हम लोग बोलते हैं इंट्रूसिव रॉक। तो इसमें कूलिंग रेट बहुत स्लो होता है। Example granite, pegmatite, paderite, peridotite और diorites are the example of, example of igneous intrusive rock. Example is pegmatite. Extrusive का भी देख लेते हैं। तो एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक क्या होता है? When the magma is reach the earth surface then it is called as a lava. जब मैग्मा जो है अर्थ सरफेस पे पहुंच जाता है तो इसको हम लोग बोलते हैं lava. When the lava is cooling and they cooled quickly to form the small crystal then extrusive igneous rock is form. तो जब लावा कूल्ड होता है और वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं extrusive igneous rock. Example is basalt, dectite, pumice, rhyolite are the example of are the example of extrusive igneous rock.
चलिए next question is question number 22, identify the process responsible for the formation of sedimentary rock. Sedimentary rock के लिए कौन सा प्रोसेस रिस्पॉन्सिबल होता है? तो solidification of the molten mass of silicate below the surface of the earth, change in the texture of the mineral composition और both the igneous rock and sedimentary rock due to the high temperature and the heavy pressure. ये तो आपका मेटामॉर्फिक हो जाएगा, ये तो आपका मेटामॉर्फिक रॉक हो जाएगा। Deposition of the layer of the sand and the silt subjected to the enormous overburden pressure over the geological time. तो आंसर जो है इसका ऑप्शन सी है, मतलब लेयर के फॉर्म में सेडिमेंट्री रॉक है ना, deposited layer of the sand and the silt subjected to the enormous overburden pressure over the geological time, this is known as sedimentary rock. Sedimentary rock क्या होता है? Sedimentary rocks are the form by consolidation and the cementation of an sedimentary deposit. Typical sedimentary rock are the sandstone, limestone and the shale. इसके बाद आता है आपका इग्नियस रॉक। इग्नियस रॉक क्या होता है? Igneous rock are form by cooling and solidification of the magma and these rock are the granite, basalt. It is compose mainly of the oxygen, silica, alumina, iron, calcium, magnesium, sodium and potassium. Metamorphic का डेफिनेशन आप लोग जानते ही हैं। Metamorphic is rock are form when the pre existing rock have been change in the texture composition by increase the temperature and the pressure. Typical rocks are the slate and the marbles are the metamorphic rock. Next question number 23, the sub classification of sedimentary rock. वापस से सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है। Sub classification of sedimentary rock is known as mechanical, chemical and the organic. Mechanical, chemical and the organic. Classification of the rock की बात करें तो वापस से आप यहाँ पे देख पा रहे हो, sedimentary rock, igneous rock and metamorphic rock. Sedimentary rock में mechanical, chemical and the organic मतलब बायोलॉजिकल। मैकेनिकल में is conglomerated, breccia, sandstone, siltstone, mudstone and shale. Chemicals के अंदर लाइमस्टोन, डोलोस्टोन और एवोप्राइट्स, और ऑर्गेनिक के अंदर कोल और चर्ट होता है। इग्नियस के अंदर बात करें तो इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव होता है। इग्नियस के अंदर इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव होता है। इंट्रूसिव को प्लूटोनिक बोलते हैं और एक्सट्रूसिव को जो है हम लोग वोल्केनिक बोलते हैं।
प्लूटोनिक बोलते हैं। और प्लूटोनिक जो है गैब्रो डायोराइट्स, ग्रैंड ग्रेनोडायोराइट्स और ग्रेनाइट्स, और बेसाल्ट, एंडेसाइट्स, डेक्टाइट और रायोलाइट्स। मेटामॉर्फिक जो है वो फोलिएटेड और नॉन फोलिएटेड, फोलिएटेड और नॉन फोलिएटेड होगा। फोलिएटेड में जो है स्लेट, चिस्ट और क्वार्ट्जाइट, सॉरी स्लेट, चिस्ट और जिनिसिस, और नॉन फोलिएटेड में quartzites and the marble. Next question is question number 25. Okay, question number 24. In the stone masonry, stone are placed in a position such that natural bedding plane is normal to the direction of the pressure they carry. Answer is A, normal to the direction of the pressure they carry. Repeated question है दोस्तों। In the stone masonry, stone masonry के अंदर the stone are placed in the position such that natural bedding plane is normal to the direction of the pressure they carry. Next question number 25, slate and the marble, slate and the marble stone is belongs to, slate and marble are the metamorphic rock. किस प्रकार का रॉक है? Metamorphic rock. फिर से ये टेबल्स देख लीजिए दोस्तों। ग्रेनाइट जो है वो एक प्रकार का इग्नियस रॉक है, उससे बनता है जिनिसिस। बेसाल्ट भी इग्नियस रॉक है, उससे बनता है लेटेराइट। शेल और लाइमस्टोन जो है वो सेडिमेंट्री रॉक है, उससे बनता है मार्बल। मड स्टोन जो है सेडिमेंट्री रॉक है, बनता है स्लेट और सैंडस्टोन से quartzite. Question number 26, find the one which is not use in the quarrying. Quarrying में क्या यूज नहीं होता है? क्वेरिंग में गन पाउडर तो ब्लास्टिंग है, गन कॉटन भी है, डायनामाइट भी यूज़ होता है, बट मार्बल पाउडर जो है वो क्वेरिंग में यूज़ नहीं होता है। The process of taking out the stone from the natural rock beds, this is known as a quarrying. Method of the quarrying is a hand tool method. Hand tool method, quarrying with the channeling machine, quarrying by the blasting. तो quarrying with the hand tool, hand tool से कौन कौन सी क्वेरिंग कर सकते हैं? Following are the three different way of doing quarrying by the hand tool is a digging और एक्सकावेटिंग, हीटिंग और wedging. Quarrying with the channelizing machine. In this method, channelizing machine driven by the steam, compressed air and electrically ele-, electricity used to make the vertical oblique groove or a channel on the rock mass. Channelizing machine में क्या होता है कि इस मेथड में कि स्टीम से जो है उसके अंदर ग्रूव करते हैं और ग्रूव करके उसको जो है रॉक मास को हम लोग निकालते हैं।
Quarrying by the blasting. Blasting में क्या होता है? तो in this method the explosive are use to convert the rock into small piece of the stone. Material for the blasting, तो सबसे पहले होता है detonators use when the dynamite is use as explosive. Explosive, the blasting powder also known as a gunpowder, dynamite are the common use for as a, uh, explosive. Other explosive are also used is a blasting, uh, gelatine, cordites, gelignite, gun cotton, liquid oxygen and rock a rock, these are also used. Question number 27. If the rocks are formed due to alteration of the original structure under the heat and the excessive pressure, then they are known as a, they are known as a metamorphic rock. Metamorphic rocks are formed by the change in the character of the pre-existing rock when subjected to the heat and the pressure. Gneiss, schist, laterite, marble and the slate are the example of the metamorphic rock. Question number is 28. Okay, question number 28. Plaster of Paris can be obtained from the calcination of gypsum. Gypsum के कैल्सिनेशन से हमें जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलता है। वापस से रिपीटेड क्वेश्चन है। Question number 29, quartzite is a, quartzite जो है वो एक प्रकार का क्या है? सैंडी रॉक है, सिलिसियस रॉक है, ऑर्गेनिक रॉक है, कैलकेरियस। तो quartzite is one type of siliceous rock. Quartzite is a siliceous rock form by the metamorphism of the sandstone. तो सैंडस्टोन जो है सिलिसियस है, तो क्वार्ट्जाइट भी सिलिसियस होगा। Question number 30, which of the following of the reason for decrease in the use of stone as a building material. Stone जो है बिल्डिंग मटेरियल में अब कम यूज हो रहा है, क्यों? Steel and RCC are the more durable. Strength of the stone can not be rationally analyse. Stone are not conventionally available in the plain. All option are the correct. सभी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। The strength of the stone is difficult to analyze. Strength of the stone is difficult to analyze rationally because strength of the stone is depend upon the strength of the rock which is obtained from the depending upon the formation condition. Means जो है रॉक की जो स्ट्रेंथ है, मतलब स्टोन की जो स्ट्रेंथ है उसको एनालाइज करना आप धीरे धीरे, अ, मतलब कि पॉसिबल नहीं है। और it is obtain which may vary depending upon the formation condition, मतलब कि हर एक कंडीशन पे वो डिपेंड करता है, such as a physical condition, physical parameter, age of the rock, weathering condition, texture के हिसाब से। तो सभी बहुत सारे पैरामीटर है, बहुत सारे फैक्टर है जिसके ऊपर जो है रॉक की जो स्ट्रेंथ जो है डिपेंड करती है, इसीलिए उसका प्रॉपर स्ट्रेंथ एनालाइज नहीं हो पाता है, जिसके कारण उसको अब लोग कम यूज़ कर रहे हैं। The strength of the stone may vary even if the extracted from the different depth.
Shingle is a, shingle क्या है? Shingle is a water bound pebbles, disintegrated laterite, crushed granite या नन ऑफ दिस। इसके अंदर से answer is shingle is a, option B is correct, disintegrated laterite. Disintegrated laterite is one type of rock. Shingle is produced from washing ballast and it is one of the graded gravel. मतलब कि बेलास्ट को जब अच्छे से वॉश करोगे तो उसके अंदर से ग्रेवल मिलता है, उसको बोलते हैं shingle. They are perfect for driveway, path, flower beds and variety of the landscaping purpose. Shingles are widely use as a roof covering on the residential building. Residential building के अंदर छत के ऊपर जो है यूज़ करते हैं। And made up of the wood, asphalt, slate and the disintegrated laterite. They are attach in the overlapping courses. Question number 32, which of the following could be specific gravity of the stone to be used as a building material? Answer is 2.7. Which of the following could be the specific gravity of the stone? तो स्टोन की स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होनी चाहिए? तो answer is 2.7। Very very important question दोस्तों, काफ़ी बार बहुत सारे exam में देखने को मिला है स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ स्टोन। तो आपको याद रखना specific gravity of the most of the natural aggregate lies in between 2.5 to 2.8। Low specific gravity indicate high porosity. <coughs> Sorry, low specific gravity indicate high porosity and therefore the proper durability and the low strength. Stone density will greatly depend upon the specific gravity. Question number 33. Solidification of the molten magma when it is reaches to the surface of the earth result in the formation of, क्या बनाएगा? Result in the formation of sedimentary rock, bas-, um, metamorphic rock, basalt and the trap और ग्रेनाइट। तो क्या बनाएगा? बेसाल्ट बनाएगा। Answer is C, basalt. When the magma is reached with the surface, then it is called as a lava, and when the lava is cooling as they cool quickly from the small crystal, तो उसके बनता है extrusive igneous rock. Extrusive igneous rock जो है वो अर्थ सरफेस से ऊपर आके कोल्ड कूल होता है और उसके अंदर का एग्जाम्पल जो है वो हमने बहुत बार देखा है, basalt, dacite, pumice and rhyolite. Question number 34, the argillaceous rock have their principal constituent as silica and alumina. Answer will be silica and alumina.
Sorry, argillaceous is, uh, alumina and clay, alumina and clay. Argillaceous rock are mainly composed of the clay. Okay. Question number 35, which of the following is the main composition of the granite? इसमें से ग्रेनाइट का मेन कंपोजिशन क्या है? ग्रेनाइट का मेन कंपोजिशन क्या है? Quartz, feldspar and mica, quartz and the lime, quartz and the silica, silica, lime and alumina. Answer is quartz, feldspar and mica are the main composition of the granite. Granite is an igneous rock and mainly composed of quartz, feldspar and silica, mica. Quartz, feldspar and mica. Marble is one type of metamorphic rock. Marble is one type of metamorphic rock. Marble is one type of metamorphic rock formed from the limestone. Limestone. Limestone is a sedimentary rock. तो limestone से बनता है हमारा marble. On which of the following factor the crushing strength of the stone does not depend? कौन से फैक्टर पर स्टोन की क्रशिंग स्ट्रेंथ डिपेंड नहीं करती है? तो टेक्सचर पे करेगी, स्पेसिफिक ग्रेविटी पे करेगी, दोनों पे करेगी। वर्केबिलिटी जो है रिलेटेड विथ कंक्रीट, वर्केबिलिटी जो है वो कंक्रीट से जुड़ा हुआ है दोस्तों, तो वर्केबिलिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। Crushing strength of the stone is depend on the state of aggregation of the mineral particle. Hence the crushing strength of the stone depend upon the texture and the specific gravity. तो <clears throat> क्रशिंग स्ट्रेंथ स्टोन की जो है उसके टेक्सचर के और स्पेसिफिक ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड करती है। A good building stone should possess a crushing strength at least 100 newton per mm square, and the good building stone should possess the specific gravity does not less than 2.7। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जो गुड building stone होते हैं वो उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.7 से कम नहीं होनी चाहिए और उसकी स्ट्रेंथ जो है 100 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए। Question number 38, in the stone masonry stone stratified rocks are so placed that the direction of the pressure to the plane of the bedding is. Stone masonry के अंदर स्टोन को हमें इस तरीके से रखना है कि डायरेक्शन ऑफ प्रेशर और प्लेन ऑफ बेडिंग दोनों जो है नॉर्मल हो जाए, 90 डिग्री हो जाए। इसका डिटेल नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। Plaster of Paris is obtain by calcining of same question, gypsums के कैल्सिनेशन से बनता है plaster of Paris. Next question number 14, the rock form due to alteration of the original structure due to heat and excessive pressure is known as metamorphic rock. बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार रिपीट हो रहा है question, metamorphic rock. Next question, question number 41, granite mainly compose of the quartz and the feldspar particle is obtain from, obtain from igneous rock.
Which of the following represent the crushing for the good quality stone that is used in the construction of the building? Answer is crushing strength. Megapascal में पूछा है तो hundred, greater than hundred megapascal. Stone का जो गुड क्रश, क्रशिंग स्ट्रेंथ जो है हंड्रेड मेगापास्कल है। याद रखिएगा दोस्तों, हंड्रेड मेगापास्कल और one thousand K G per centimetre square. Next question number forty three, the light weight aggregate are obtain from. Light weight aggregate कहाँ से बनेगा? तो लाइट वेट एग्रीगेट जो बनेगा वोल्केनिक सोर्स से बनेगा, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक से बनेगा light weight aggregate. Most of the light weight aggregate is produce from the volcanic source, blast furnace slag, natural pumice, <coughs> pyrites and basalt. Question number 44, the process of production of natural stone is known as, process of production of natural stone is known as quarrying. Answer is B, quarrying. Process of production of natural stone is known as quarrying. इसका डिटेल हमने देख लिया हुआ है। Next question number 45, which of the following statement is correct about the rock and the minerals? तो quartz, mica are the only minerals. Quartz, mica are only minerals. Quartz, mica and feldspar are minerals. Which of the following possess more ability to resist the fire? Fire, compact sandstone जो है वो फायर रेजिस्टेंस होता है, compact sandstone. Question number 47, the crushing strength of good stone is 100 megapascal. Same question repeated, crushing strength of good stone. Which of the following metamorphic rock has a more weathering resistance characteristic? More weathering resistance characteristic, तो quartzite. What is the Mohs hardness number for topaz? Mohs hardness number for topaz is 8. ये कुछ नया क्वेश्चन आया हुआ है, इसको हम लोग डिटेल देखते हैं। तो मो हार्डनेस नंबर जो है वो टोपेज का 8 है। चलिए question number 50, which of the following is a chemical classification of the rock? Chemical classification of rock, answer is siliceous rock. Chemical classification is siliceous rock. Which of the following is example of sedimentary rock? Sedimentary rock is sandstone is a sedimentary rock. Sandstone जो है वो सेडिमेंट्री रॉक है। Which of the, the rock of that process crystalline and the compact grain are called as crystalline and the compact grain are as a unstratified type of rock. Next question number 53, the process of taking out the stone from the natural rock is known as, natural rock is known as quarrying.
Next question, question number 54, the match the following stone with the list 1 with list 2, uh, granite, marble, limestone and salt. Granite, marble, limestone. Granite जो है वो ऑर्नामेंटल वर्क के लिए होता है, मार्बल, लाइमस्टोन जो है सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग, स्लेट जो है मार्बल जो है फ्लोरिंग के लिए, और स्लेट जो है वो sea wall. 52 answer is B. देखते हैं, granite is use in the building, bridge, paving, sea wall construction, indoor pavil. Marble is ornamental work at the pharmaceutical uses. Marble is ornamental work, okay. Granite is use in the building, okay. Limestone is manufacturing of cement, coal mines, blast furnace. Slate is use in the flooring and the, uh, use in flooring work. Okay, तो इस, uh, आज के वीडियो में हम लोगों ने, अ, स्टोन से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे स्टोन को हमने कंप्लीट किया हुआ है। अ, लगभग ऑलमोस्ट 54 टू 55 क्वेश्चन जो है वो स्टोन से हमने कंप्लीट किया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग, अ, पार्ट 2 देखेंगे, bricks and the brick masonry. Bricks and brick masonry को हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। Thank you very much for watching this video. और यदि आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिविल इंजीनियरिंग की exam की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए building material एक one of the important subject. Building material जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जिसको आप जो है निगलेक्ट नहीं कर सकते हो। तो ऑलमोस्ट इसका वेटेज जो है हर exam में 10% ऑलमोस्ट होता ही होता है, तो जिससे जो है आप जो है इसके exam की तैयारी कर सकते हैं। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ब्रिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you very much, keep watching, keep sharing.